Hello everyone, welcome to online prep. आप सभी स्टूडेंट्स के लगातार कमेंट्स और मैसेज आ रहे हैं कि सर यूपी बीएड एंट्रेंस की फाइनल एग्जाम डेट कब तक आ जाएगी, तो इससे संबंधित जानकारी को आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल से कवर करेंगे, इसलिए आप सभी लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा। उससे पहले आप सभी लोगों को बता दें कि Online Prep टीम ने आप सभी लोगों के लिए एक स्मार्ट नोट्स तैयार किया है आपके एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड। आप सभी लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर आप भी एंट्रेंस एग्जाम की अपनी तैयारी को और बेहतर करना चाहते हैं, एक अच्छा स्कोर लाना चाहते हैं गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, तो ये नोट्स आप सभी लोगों के लिए है। ये सभी स्ट्रीम के स्टूडेंट्स को ध्यान में रखते हुए इस नोट्स को तैयार किया गया, जिसमें लगभग 200 पेजेस हैं और आप इसको इजीली 10 दिन में आप इसको रिवाइज कर पाएंगे और इसकी मिनिमम फी रखी गई है सिर्फ 99। इसको प्राप्त करने के लिए आपको हमारे ऑफिशियल कॉन्टैक्ट नंबर पे व्हाट्सअप करना होगा। इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही वीडियो के एंड में हम लोग इसके डेमो को भी देख लेंगे कि इसमें आपको किस तरीके से नोट्स प्रोवाइड किया जा रहा है। आज ये आप सभी लोग देख लेते हैं फाइनल डेट क्या रहेगी आपके एग्जाम की। तो उससे पहले आप सभी लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स जानना जरूरी है। आपको पता है कि फॉर्म की जो, की जो लास्ट डेट थी उसको बढ़ाकर 10 अप्रैल कर दिया गया, जिसमें कि 5 अप्रैल तक आप without late fee form fill कर सकते हैं, लेकिन 6 से लेकर 10 अप्रैल तक जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपको लेट फी देनी होगी। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज जो कि वेबसाइट पे ऑलरेडी गिवन है, आप सभी लोग देख सकते हैं, लिखा है एडमिट कार्ड डेट जो है 13 अप्रैल 2023, लेकिन ब्रैकेट में टेंटेटिव लिखा है, यानी संभावित है। ध्यान रखिए, जो आप लोगों के एग्जाम की फाइनल डेट आएगी, जो कंफर्म डेट आएगी, वो 10 से 13 के बीच में आएगी, 10 और 13 अप्रैल के बीच में आएगी। वो इसलिए कि अगर 13 अप्रैल तक एडमिट कार्ड आ जाते हैं तो इसका मतलब है कि 24 अप्रैल को एग्जाम होगा, लेकिन अगर इसमें देरी होती है तो नो डाउट एग्जाम डेट जो है एक्सटेंड हो जाएगी। तो आप सभी लोगों को इंतजार करना है। आप ऐसा समझ लीजिए 11 से 13 के बीच में ऑफिशियल इंफॉर्मेशन बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी की तरफ से जारी कर दी जाएगी। इसके लिए आप सभी लोगों को सिर्फ 4 से 5 दिन का इंतजार है और जैसे ही कोई फाइनल डेट आएगी आप सभी लोगों को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो इसका फाइनल, जो फर्स्ट टाइम जो बुलेटिन आया था इसका, यानी निर्देश पुस्तिका आई थी, उसमें भी यहाँ पे संभावित तिथि लिखा था 24 अप्रैल, लेकिन अब यहाँ पे संभावित तिथि लिखा है, लेकिन फाइनल जब यूनिवर्सिटी को लगता है कि अब वो एग्जाम कंडक्ट करा लेंगे तब जारी करते हैं। तो इसलिए आप सभी लोग कंफ्यूजन ना हो आप लोगों का, आप लोग अपनी प्रिपरेशन 24 अप्रैल को ध्यान में रखते हुए करते रहिए। जैसे ही कोई फाइनल डेट आएगी तो ज़्यादा नहीं, लगभग हो सकता है अगर डेट बढ़ती है तो 10-15 दिन आगे जाएगी, इससे ज़्यादा आगे डेट नहीं बढ़ने वाली है। अब एंड में हम लोग देख लेते हैं कि जो हम लोगों ने नोट्स की बात की थी, जो स्मार्ट नोट्स, उसका डेमो देख लेते हैं। आप सभी लोग स्क्रीन पर देख पाएंगे। इस डेमो का इंडेक्स आप देख सकते हैं। इसमें आपको जीके जीएस।
हिंदी और इंग्लिश। यहाँ पे आप देखेंगे हिंदी इंग्लिश दोनों का कंटेंट दिया गया है रिवीजन के लिए, रीजनिंग भी है और मैथ्स के बेसिक क्वेश्चन भी है। साथ ही साथ यूपी बीएड सॉल्व पेपर 2022 भी है। करंट अफेयर के लिए आपको हमारे चैनल पे वीडियोस देखनी होगी और यूपी जीके के नोट्स भी आपको इसमें अवेलेबल होंगे। आप ये देख सकते हैं, ये आपका जीके जीएस का पोर्शन है जो कि एक बिल्कुल कंसाइज किया गया है। क्षेत्रफल से देख सकते हैं, भूमि, यहाँ पे भूमि सीमा विस्तार, ये सब बिल्कुल कंसाइज करके आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही एमसीक्यूज क्वेश्चन भी आपको अवेलेबल होंगे, आप देख सकते हैं विद आंसर की। ये व्याकरण देख सकते हैं, हिंदी व्याकरण का पोर्शन है। साथ ही साथ कंप्रीहेंशन पैसेज जो स्टूडेंट्स इंग्लिश ऑप्ट करना चाहते हैं उनके लिए भी यूजफुल है। वहीं रीजनिंग का पोर्शन देख सकते हैं, सीरीज बहुत ही बेसिक तरीके से समझाया हुआ और बहुत ही बेसिक तरीके से और अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिलेंगे। वहीं नंबर सिस्टम से भी कुछ क्वेश्चन है जो कि मैथ्स के बेसिक क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, और ये Previous Year Paper है और यूपी जीके का ये नोट्स है। तो ये आप सभी के लिए कंप्लीट, एक कंप्लीट पैकेज कह लीजिए और आपकी तैयारी को और बेहतर बना सकता है। ठीक है, इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप सभी लोगों को व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। और एग्जाम डेट की जैसे ही कोई फाइनल डेट आती है, क्या प्रिपरेशन करना है, क्या पढ़ना है, उस पर जल्द ही एक स्ट्रेटजी वीडियो आप सभी लोगों के Online Prep के थ्रू प्रोवाइड किया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.